हाय स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कक्षा 11 गणित मैथ question paper design. इस वीडियो को देखने के बाद आपके दो डाउट क्लियर होंगे। पहला, कितने क्वेश्चंस आएंगे, कितने मार्क्स के बड़े क्वेश्चन आएंगे, कितने मार्क्स के छोटे क्वेश्चन आएंगे, वो डाउट। और दूसरा, कौन से चैप्टर से, कौन से यूनिट से जो है आपका कितने मार्क्स का आएगा आपका, मतलब कौन सा चैप्टर जो है आपको ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कौन सा कम मार्क्स का है। तो वो चीज़ें, वो दो डाउट आपके इस वीडियो को देखने के बाद बिल्कुल तरह पूर्ण रूप से क्लियर हो जाएंगे। तो चलो समझते हैं वीडियो के अंदर। अब यहाँ पे जो है हमारा जो पेपर है मैथमेटिक का, 3 घंटे का पेपर होगा टोटल हमारा, और 80 मार्क्स का हमारा पेपर रहने वाला है। ये तो सबको पता होगा कि 3 घंटे का हो गया, प-, पहले 2.5 घंटे का हुआ करता था, अब 3 घंटे का हो गया, लेकिन 80 मार्क्स का ही है अब की बार भी, पहले भी इतने का ही रहता था। तो यहाँ पे जो है ना, अब देखते हैं हम मार्क्स की वेटेज। वेटेज ज़रूरी है वैसे तो, देखो जिसको समझ आता होगा ऐसे वीडियो पॉज करके समझ लेगी सारी चीज़ें, लेकिन अगर समझ नहीं आता मैं दिखा के समझा देता हूँ सारी चीज़ें। ऐसे टाइप क्वेश्चन आएंगे आपके 4 क्वेश्चन, जो कि आपके होंगे 24 नंबर के, ठीक है, यानी कि 4 क्वेश्चन जो है 24 नंबर के लेंथी क्वेश्चन कह सकते हो। तो एक क्वेश्चन जो है आपका 6 मार्क का होगा, ठीक है। अब ये जो है ना, ये लेंथी क्वेश्चन जो है आपके अलग-अलग सेट से आएंगे। ऐसा मत सोचो ना कि भाई एक ही जो है एक यूनिट से ही सारे क्वेश्चन दे देंगे, ऐसा नहीं होता। ये जनरली अलग-अलग यूनिट से आते हैं। इसका सबसे बेस्ट तरीका तो ये है, देखो लेंथी क्वेश्चन, शॉर्ट क्वेश्चन कैसे क्या आते हैं, ऑप्शंस कितनों में आते हैं, तो वो चीज़ें जानने का सबसे बेस्ट तरीका ये है, आप प्रीवियस ईयर पेपर उठाओ। 2021 की बात नहीं कर रहा मैं, को-, कुछ स्टूडेंट 2021 समझेंगे, 21 की बात नहीं कर रहा, वो पेपर स्पेशल बनाया गया था आपके लिए, मतलब आपसे पहले वाले स्टूडेंट के लिए, बट उससे पहले के जो पेपर है ना उनको उठा के देखो और आपको समझ आएगा कि पेपर कैसा आता है। वैसा सही पेपर अब की बार भी आपका रहने वाला है। और अगर आपको पेपर नहीं मिलता है तो मैं बता देता हूँ, C C L chapter dot com Google पे सर्च करोगे, इस वेबसाइट पे पेपर मिल जाएंगे 2019, 20 और 21 के class 11 के हरियाणा बोर्ड के, ठीक है ना। और साथ में ये जो question paper design वगैरह सारी चीज़ें इस वेबसाइट पे मिल जाएंगी तुमको, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा सुविधा के लिए आपकी। अब यहाँ पे देखते हैं तो ऐसे टाइप के लेंथी क्वेश्चन आएंगे 6 नंबर के 4 क्वेश्चन। उसके बाद शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन आएंगे 5 हमारे पास में, जो कि 4 नंबर का एक क्वेश्चन होगा, 20 नंबर देंगे। वेरी शॉर्ट आंसर टाइप यानी 2 नंबर के जो क्वेश्चन आएंगे वो आएंगे 10 क्वेश्चन और हमको देंगे 20 नंबर। उसके बाद आएंगे ऑब्जेक्टिव यानी एमसीक्यूज आते हैं और सिंपल जो है आपको छोटे-छोटे से क्वेश्चन आते हैं इजी इजी वाले, तो वो आएंगे ऑब्जेक्टिव टाइप में। उनको जो, जो, जो मतलब जितने क्वेश्चन एक एक नंबर के हैं ना, वो सारों को ऑब्जेक्टिव टाइप में गिना जाता है। उसमें ऑप्शंस हो, एमसीक्यू हो या बिना एमसीक्यू का हो, सीधा क्वेश्चन दे दिया और छोटा सा आंसर निकलना होता है, तो वो वाले भी सारे के सारे आपको जो ऑब्जेक्टिव में कंसीडर होंगे। यहाँ पे जो 1 मार्क्स के रहेंगे वो टोटल क्वेश्चन आएंगे आपके 16, ठीक है। तो इस हिसाब से आपका टोटल पेपर बनेगा 80 नंबर का। अब देखते हैं किस किस चैप्टर्स पे आपको ज़्यादा ध्यान देना है।
सेट्स एंड फंक्शंस वाला जो चैप्टर है, अब कुछ हिंदी मीडियम में ले रखा होगा किसी किसी ने गणित, तो सिंपल सी बात है, मतलब अपना सिलेबस चेक क्रॉस चेक कर लेना सिलेबस में से क्या क्या है। वैसे तो मेजोरिटी ऑफ द सिलेबस में जो है पूरे के पूरे ही चैप्टर सबको करने हैं किताबें, एक आध जो सब्जेक्ट है उसमें थोड़ा बहुत मामूली सा रिडक्शन हो रखा है, तो वो आप क्रॉस चेक कर लेना एक बार। और उसके बाद में देख लेना जो है ना आपका सेट और फंक्शन वाले जो चैप्टर है, टॉपिक है, देखो यूनिट वाइज कर रखे हैं इन लोगों ने। ये ये जो है पाँच चैप्टर नहीं है आपकी बुक में, आपकी मैथ की बुक है, पाँच चैप्टर थोड़ी ना उसमें, उसमें तो बहुत सारे हैं। अब वो जो है यूनिट वाइज कर दिया, मतलब एक टॉपिक वाइज कर रखा है, तो वो जो है यहाँ पे 18 मार्क्स का आएगा सेट फंक्शन वाले पोर्शन से पूरा। अलजेब्रा आएगा 26 नंबर का, सबसे बड़ा टॉपिक आपका अलजेब्रा, और अलजेब्रा में से बड़े क्वेश्चन आते ही आते हैं, पक्का से आते हैं, तो ध्यान रखना इस चीज़ का। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री ये आएगी 16 मार्क की, कैलकुलस आएगा 10 मार्क्स का, स्टेटिक एंड प्रोबेबिलिटी आएगी 10 मार्क्स की। अब ज़्यादातर चांसेस होते हैं प्रोबेबिलिटी में से भी हैवी क्वेश्चंस आते हैं इस वाले पोर्शन से और स्टेटिस्टिक वाले में से, इनमें से भी एक हैवी क्वेश्चन मिल सकता है आपको 10 मार्क्स में, भले ही 10 का दिख रहा हो, एक बड़ा क्वेश्चन एक छोटा क्वेश्चन ऐसे करके दे देते हैं लोग। तो इस हिसाब से आपका पूरा डिस्ट्रीब्यूशन रहने वाला है। आपको अच्छा जो ध्यान देना है वो अलजेब्रा पे देना है। अलजेब्रा एक तो मुश्किल सा लगता है थोड़ा सा, है ना, तो उस पर ध्यान ज़्यादा देना पड़ेगा और ज़्यादा नंबर का भी वही आने वाला है आपके एग्जाम्स में, ठीक है। आई होप समझ गए होगे। और सबसे ईजी तरीका बताता हूँ तुमको, अगर तुमको मतलब पेपर प्रिपेयर करना है, कुछ माथा फोड़ी नहीं करनी ना भाई, कौन सा किस किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, तो प्रीवियस ईयर पेपर कर लो, सबसे बेस्ट तरीका है वो। मतलब प्रीवियस ईयर कम से कम तीन साल के पेपर है ना जो मैथ के, वो सारों को सोल्व कर लो तुम, बिल्कुल एक एक सवाल सोल्व कर दो। मैं जो आपकी इक्वेशंस बदल सकती है, थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है, बट जो मेथड होगा ना क्वेश्चन को सोल्व करने का, वो मेथड चेंज नहीं होने वाला, बस नंबर का दो का चार कर दिया, पाँच कर दिया, ऐसे कर देंगे वो, और बाकी जो है क्वेश्चन वैसा सही रहता है, तो वो चीज़ बहुत ही मस्त रहती है। तो देख लेना, पेपर डाउनलोड करके उनकी ट्राई कर लेना। चलो मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।